यह 108 मनका की माला है इससे हम 108 बार आहूती छोड़ेंगे सबसे पहली बात है कि हम गाहित्री मंत्र की आहूती छोड़ेंगे लेकिन गाहित्री मंत्र को बोलते नहीं गाहित्री मंत्र को गोपनी रखा गया है जैसे कोई चीज कीमती होती उसे कहा रखते हैं तिजूरी में रखते हैं चुपाके रखते हैं यह गाहित्री मंत्रों का राजा है सभी मंत्रों की उत्पत्ती गायत्री मंत्र के गर्व से हुई है जो गायत्री है वो ब्रह्मा जी की पत्नी है पहली का नाम सविता है दूसरी गायत्री है भगवान स्री कृष्ण भी संध्याबंदन करने के बाद मतलब नित क्रिया नित पाठ करने के बाद गायत्री मंत्र का जाब करते थे भगवान श्रीकिष्ण तो हम गायत्री मंत्र के आउती छड़वाएंगे आपसे और ये 108 मन का हैं इस माला में 108 मन का ही क्यों होते हैं ऐसा आपने कभी जाना वही 108 से ज़्यादा या कम क्यों नहीं होते हैं क्योंकि ये माता पारवती के मुंड हैं, एक बार नारज जी आये घुमते घुमते, बोले माता जी आजकल लोगों में प्रेम नहीं रहा, जमकि नारज जी बहुत दिनों में आये, उन्होंने माता पारवती उनको गुरू मानती थी, बोले माता जी आजकल लोगों में प्रेम नहीं है उन्हां ऑफ नहीं एसा तो नहीं जो मेरे भूत बावन भगवान श्री आ को बोले ना थे वह तो इतनेavy हैं कि उन्होंने तो मेरे को गुरू मंत्र भी बता रख presumably कुणक्सीकों को बताया नहीं गोटर He something क्वाभवान शिव का मंत्र था उन्होंने तो मेरे को बता रख रह इतना भी छिपावन करते हैं पक्का आप से कोई छिपाव नहीं करते हैं अचीजिए बताओ को उन्होंने जो मुंडों की माला पहन रखे गले में वो क्या अब माता जी भही चुप ओगे एक तो नहीं इतना सुनते ही तो माता जी जो है का बिचर गए नराज हो गए और कोप अबन में जाके बैठ गए और बाहर जब जाने लगी तो भगवान सिब से कहने लगे बाबा आपको माता जी बुला रही है अंदर बोले बाबा मुस्करा के कहरें के नारजी ऐसा हो यह नहीं सकता आप आओ और माता जी ना बुलाएं आपको मालू ही है नारजी की कैसी हुआ है ऐसा हो यह नहीं सकता है कि आप आए और ना बुलाएं तब जिद करके माता पारवती ने पूछा भगवान सिर से कि यह 108 मुंडों की माला यह क्या है तो उन्होंने बताया है आपने 108 वार जनम लि मुझे कैसे मुक्ति मिलेगी उन्होंने का कि इसके लिए अमर कथा सुननी पड़ेगी तो आपने मुझे क्यों नहीं सुनाई मैंने पिछली बार भी सुनाने की कोसिस करी थी अगस्त मुनी के पास जा रहे थे अमर कथा सुननाने के लिए लेकिन वहां क्या हुआ कि भगव नहीं नहीं तो वहीं से भगवान सिव और माता पारवती गुजर रहे जा रहे थे अगस्त मुनी के आश्रम में तो माता पारवती को संका हो गया संका होगी कि बता हुए कि भगवान है और भगवान होते तो यह पतनी के लिए इस तरह से गुंते हैं तो माता पारवती ने अवतार थे बिश्मु के अवतार थे माता जी आप कैसे बोले बाबा कहा है अब अगर आप किसी चोर को यह कह दो तो और कनफर्म कहें तो तो फिर सर्मिंदा हो जाएगा तो माता जी तो एकदम सर्मिंदा हो गए और निन से ही भगवान स्व ने मातां पार्वती का त्याग कर दिया जो अगले जनम में वो सति वूइ और देह म nugद जो पिछले जनम में उसति थी न उनके शरीर त्याग न पणा そう है पमता जी के प्रजा पतिद भगवान स्वट का क्यूकि उन्होंने जब से यही त्याग कर दिया था वो तो ऐसे लीला रचनी थी तो यह माता पारवती के मुंड हैं 108 इसलिए हम 108 मनका की माला जबते हैं तो अब हम गाहित्री मंत्र का जाब करते हुए आगुती छोड़ेंगे और मनी मन में आपको गाहित्री मंत्र का उचारण करना है अगर मंत नहीं हुआ हुआ है